सो फानिली बजाद अपनी प्लेटिना को अब 150 सी इंजन उप्शन के साथ भी लॉंच करने वाली है जिस पर कि दोस्तों आप लोग को एक सेक अमेजिंग फीचर्स देखने को मिलेंगे जैसे कि दोस्तों आप लोग को प्लेटिना 150 पे जो है प्रोजक्टर LED हेडलेम देखने को मिलेगा डिजिटल मीटर कंसोल देखने को मिलेगा और ABS जैसे दोस्तों आप लोग को काफी सारे फीचर्स प्लेटिना 150 पे देखने को मिलेगी तो आज किस वीडियो पे दोस्तों मैं आप लोग को इसी प्लेटिना 150 के बारे में कम्प्लीट डीटेल से जानकारी दूँगा किस बाइक को दोस्तों कब तक हमारे इंडेन टूलर मार्केट पे लांच कर दिया जाएगा लांच किया जाएगा तो इसकी प्राइजिंग क्या कुछ रहने वाली है साथ यसाथ दोस्तों बाइक में आप लोग को क्या कुछ फीचर्स मिलेंगे उन सभी चीजों के बारे में आज किस वीडियो पे हम लोग बात करेंगे तो चलिए दोस्तों बाम लोग इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं अगर आप लोग चैनल पे पहली बारा हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिजेगा आगे आप लोग को बाइक से लेटेड ऐसे वीडियो की इन्फॉर्मेशन देखने को मिलती रहेंगी तो चलिए दोस्तों बाम लोग इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं अब यहां पे दोस्तों सबसे पहले अगर आप लोग को इस बाइक के looks के वारिम बता हूँ तो बाइक का जो look है यह अप लोग को पिलेटिना के तरह ही almost देखने को मिलेगा लेकिन दोस्तों पिलेटिना स जैसे के दोस्तों आप लोग को इस बाइक पर फ्रंट पर पर प्रोजेक्टर LED हेडलेम का सेटप देखने को मिलेगा साथे साथ दोस्तों बाइक पर आप लोग को फुली डिजिटल मीटर कंसोल दिया जाएगा जिस पर एक दोस्तों आप लोग को अच्छे खासे इंफॉर्मेशन भी देखने को मिलेंगे साथे साथ दोस्तों बता दो कि आप लोग को इस बाइक पर जो है USB चार्जिंग पॉन भी दिया जाएगा जिससे दोस्तों आप लोग अपने फोन वगरा को चार्ज कर पाएंगे और सेफटी वाइल दोस्तों आप लोग को साइड स्टेंड इंजिन का टॉप संसर के साथ जो है डूल डिस्प्रेक के साथ सिंगल चैनल ABS भी देखने को मिलेगा तो फीच्श को दोस्तों आप लोग को इसपैक पे काफिटरीन दिखने को मिलेंगे इस इससाथ दोस्तों अगर मैं आप लोग को इंजन के बारे मिसमा बताऊं तो इस भैक पे दोस्तों सेम आप लोग को बजाज QPLSucken देखने को मिलेगा जो कि दोस्तो 149.68 CC का Air Cool BS6 Face 2 Engine है जिस पर एक दोस्तों आप लोग को OBD2 Sensor के साथ जो है E20 Capable Engine दिया जाएगा यानिक दोस्तों जो 20% ethanol वाला fuel होता है वो आप लोग इस बाइक पर यूज़ कर पाएंगे पाउर फिगर्स के बारे में बताओं तो लगबग दोस्तों आप लोग को 14.3 BSP तक की पावर और 13.5 अनम तक का आप लोग को तॉर्क देखने को मिलेगा जो कि यह जो बाइक है दोस्तों यह 5-speed gearbox के setup के साथ आएगी जिस पे दोस्तों mileage आप लोग को लगबग 50K MPL के आसपास में देखने को मिलेगा इस एक साथ दोस्तों बतादू कि आप लोग को इस बाइक पे जो है self restart के साथ की start भी दी जाएगी बात करे जाए प्लेटिना 150 के pricing के बारे में तो इस बाइक का जो price है दोस्तों यह आप लोग को 150 CC segment के इसाप से काफी affordable भी देखने को मिलेगा जो कि इसका जो price है दोस्तों यह लगबग आप लोग को 1,30,000 रुपए के अंडर मही on road देखने को मिलने वाला है बात करे जाए दोस्तों इस बाइक के launch के बारे में तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बता दो कि इस बाइक को जो है testing के दोरान already देखा जा चुका है तो मतलब दोस्तों आने वाले कुछी मैनों में जहे पिले टिना 150 को हमारे इंडियन मार्केट पे बजाज कंपनी launch कर देगी तो अब आपका क्या opinion है दोस्तों इस बाइक को लेके नीचे coinbox पे अपना opinion जरू लिखेगा और इस वीडियो को भी दोस्तों हम लोग फिलाल end करते हैं तो I hope आप लोग को ये जो वीडियो है या आप लोग को पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा चैनल पर अप्लोग पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिजेगा तो इस वीडियो में दोस्तों फिलाल इतना यह मिलता है इंगले वीडियो में तब सक के लिए जाहिन वन्दे मातरम and also राइट सेव